दुनिया में सबसे ज़्यादा मौतें जो होती हैं वो होती हैं हार्ट अटैक से। और हमारे देश में लोग जितने भी लोग बीमारी से मरते हैं उसका थर्टी परसेंट केवल हार्ट अटैक से मरते हैं। और हार्ट अटैक होने की जो दो मुख्य वजह है वो है ट्राइग्लिसराइड एंड कोलेस्ट्रॉल। जी हाँ, ये जो बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल होता है और बढ़ा हुआ ट्राइग्लिसराइड होता है, ये दोनों इसके लिए बहुत ही ख़तरनाक है। रोज़ हमारे देश में करीब 9000 लोगों को ये ट्राइग्लिसराइड और कोलेस्ट्रॉल मार रहा है। कोलेस्ट्रॉल के बारे में पिछली वीडियो में बता चुका हूँ और आज इस वीडियो में हम जानेंगे ट्राइग्लिसराइड के बारे में कि कैसे हम सिर्फ अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करके इस बढ़े हुए ट्राइग्लिसराइड को बहुत ही कम कर सकते हैं और हार्ट अटैक Disease या हार्ट अटैक का रिस्क बहुत हद तक कम कर सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं Manas Samarth और सबसे पहले हम जानते हैं कि ट्राइग्लिसराइड होता क्या है। एक्चुअली ट्राइग्लिसराइड एक प्रकार का वसा यानी कि फैट है जो कि हमारे ब्लड खून में मौजूद होता है। हमारा शरीर इस फैट का इस्तेमाल करके एनर्जी का निर्माण करता है, एनर्जी पैदा करता है और बेहतर स्वास्थ्य के लिए ट्राइग्लिसराइड का नॉर्मल लेवल में होना मीन्स हमारी बॉडी में नॉर्मल लेवल में ट्राइग्लिसराइड का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब ये लेवल बढ़ जाता है तो फिर इससे अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ट्राइग्लिसराइड का लेवल बढ़ने पर हमारे हार्ट की आर्टरीज ब्लॉक होने लगती हैं, जिससे हार्ट संबंधित कई सारी बीमारियां जन्म लेती हैं। इसके बढ़ने से ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है, ब्लड शुगर बढ़ने लगता है और कई सारी बीमारियां जन्म लेती हैं। तो अब हम जानते हैं कि एक्चुअली ट्राइग्लिसराइड आता कहाँ से है। देखिए, जो भी हम तेल खाते हैं उसमें ट्राइग्लिसराइड होता है। अगर हम मेहनत करते हैं तो फिर ये हमारी बॉडी उसको तोड़ लेती है, लेकिन जब हम मेहनत नहीं करते तो बॉडी उस ऑयल को तोड़ नहीं पाती है और फिर वो ब्लड में ट्राइग्लिसराइड को बढ़ा देती है। इसके अलावा ज़्यादा शुगर और ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स ये भी खाने से हमारे बॉडी में, हमारे ब्लड में ट्राइग्लिसराइड बढ़ता है। जितना भी हम कार्बोहाइड्रेट या शुगर खाते हैं उसमें से जो भी हम यूज़ कर लेते हैं, मीन्स उससे ही हमें एनर्जी मिलती है, तो हमें एनर्जी में जितना यूज़ कर लेते हैं वो ठीक है, और उसके बाद जो बचा हुआ कार्बोहाइड्रेट और शुगर होता है वो ट्राइग्लिसराइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसलिए ध्यान रखिए कि शुगर और कार्बोहाइड्रेट से भी ट्राइग्लिसराइड बढ़ता है, केवल तेल से ही नहीं बढ़ता, इससे भी ये ट्राइग्लिसराइड बढ़ता है। तो अब हम जानते हैं कि ट्राइग्लिसराइड कम है या ज़्यादा, ये कैसे जानेंगे। ये जानने के लिए हमें एक लिपिड प्रोफाइल टेस्ट कराना पड़ता है। जब हम ये लिपिड प्रोफाइल टेस्ट कराते हैं तब हमें पता लगता है कि ट्राइग्लिसराइड हमारा कितना है और कितना ज़्यादा है, कितना कम है। तो देखिए, अगर आपका ट्राइग्लिसराइड 150 mg पर डीएल से कम है तो समझिए कि आप एक ये नॉर्मल रेंज में हैं। अगर आप 150 टू 199 है तो फिर आप बॉर्डर में हैं, और 200 टू 449 है तो मीन्स वो तो बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल है। तो इसलिए आप कोशिश करेंगे कि अपने ट्राइग्लिसराइड को 150 से कम रखें या इस रेंज में कम से कम हो, और अगर इसमें भी है तो आप इसे कम करने की कोशिश करें। तो इस तरह से हम ये लिपिड प्रोफाइल से जान सकते हैं कि ट्राइग्लिसराइड हमारा कितना है।
इसके अलावा ट्राइग्लिसराइड कम करने के जो तरीके हैं वो हम जानते हैं। अभी हमने जाना कि ट्राइग्लिसराइड होता क्या है, कैसे बढ़ता है, कैसे पता चलता है। तो अब हम जानेंगे कि ट्राइग्लिसराइड कैसे कम करने के तरीके क्या हैं। तो देखिए, अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर सबसे पहले आपको स्टेटिन प्रिस्क्राइब करते हैं, जैसे एटोरवास्टेटिन और इसी तरह की कई सारी मेडिसिन होती हैं। लेकिन ये जो मेडिसिन होती हैं ये बहुत ही ख़तरनाक होती हैं, इनके फ़ायदे कम और नुकसान ज़्यादा है। तो मैं आपको ये सलाह देना चाहूँगा कि आप कभी भी मेडिसिन से इसको कम ना करें। हाँ, मैं आपको कुछ नेचुरल तरीके बता रहा हूँ जिस तरीके से आप अपने बढ़े हुए ट्राइग्लिसराइड को बहुत आसानी से कम कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कौन से वो नेचुरल तरीके जिनसे बड़ी आसानी से आप इसको कम कर सकते हैं। तो पहला है वेट लॉस। जब भी किसी का ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ होगा तो उसका वेट भी गेन करता है, वो वेट भी उसका बढ़ा हुआ होता है। तो सबसे पहले आप अपने वेट को कम करेंगे। एक स्टडी में देखा गया है कि अगर आप अपना वज़न 5 टू 10 परसेंट घटा देते हैं तो आपका ट्राइग्लिसराइड 40 एम जी पर डी एल से कम कर सकते हैं। जी हाँ, केवल 5 टू 10 परसेंट अगर आप अपना वेट घटाते हैं तो आप अपने ट्राइग्लिसराइड को 40 एम जी पर डी एल तक कम कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा है कि अगर आप अपने खाने में शुगर कार्ब्स इंटेक को कम करते हैं तो भी बहुत आसानी से आप ट्राइग्लिसराइड को कम कर सकते हो। ये जो आप देख रहे हैं ये भी स्टडी बताती है कि ये स्टडी 15 साल चली और उन्होंने देखा कि जो लोग शुगर से ज़्यादा कैलोरी लेते हैं उनके मरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। यानी अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स, फ्रूट जूसेस इस तरह की चीज़ें ना पिएं, यानी कि जो शुगर बेवरेज है उनको ना पिएं, तो फिर आप काफ़ी हद तक अपनी मौत के रिस्क को कम कर सकते हैं। इसको आप रिप्लेस करें पानी से, नारियल पानी से, सत्तू से, क्योंकि ये जो चीज़ है इनसे ट्राइग्लिसराइड बहुत कम हो जाएगा अगर आप ये यूज़ करेंगे तो। तीसरा तरीका है लो कार्ब्स डाइट। जी हाँ, इससे आप अपना ट्राइग्लिसराइड और अपनी डायबिटीज़ काफ़ी हद तक रिवर्स कर सकते हैं अगर आप लो कार्ब्स डाइट लें। क्योंकि अगर आप स्टडी की भी हम बात करते हैं तो इस स्टडी में देखा गया है कि जो लोग अपना कैलोरी कार्बोहाइड्रेट से कम लेते हैं तो उनका ट्राइग्लिसराइड बहुत जल्दी से कम होता है। इसके अलावा अगर आप ज़्यादा फाइबर खाएं उससे भी आपका ट्राइग्लिसराइड बहुत कम होगा, क्योंकि जब हम फाइबर लेते हैं तो अपने फैट और शुगर एब्जॉर्प्शन को काफ़ी कम कर देते हैं, धीरे कर देते हैं, और अगर हम शुगर एब्जॉर्प्शन नहीं होगा तो ट्राइग्लिसराइड भी नहीं बढ़ेगा। तो इस तरह से हम अपने ट्राइग्लिसराइड को कम कर सकते हैं। इसके अलावा एक्सरसाइज और वॉक करके भी हम काफ़ी हद तक अपने ट्राइग्लिसराइड को कम कर सकते हैं। अगर हम हफ्ते में 4 दिन अगर आप वॉक करें, एक्सरसाइज करें, तो इससे भी हम काफ़ी हद तक अपने ट्राइग्लिसराइड को कम कर देते हैं। इसके अलावा अल्कोहल, जी हाँ, अल्कोहल में शुगर होता है जो कि हमारे ट्राइग्लिसराइड को बढ़ाता है। तो अगर आप अल्कोहल इंटेक को कम करें और इसे बंद करें तो भी आप अपने बढ़े हुए ट्राइग्लिसराइड को कुछ ही दिनों में आसानी से नॉर्मल रेंज में ला सकते हैं। तो ये थे वो तरीके जिनसे हम बड़ी आसानी से ट्राइग्लिसराइड को कम कर सकते हैं। तो आइए एक बार और देख लेते हैं कौन से हैं वो छः तरीके। सबसे पहले अपने वेट को कंट्रोल करें, उसके बाद शुगर कार्ब्स को कंट्रोल करें, उसके बाद लो कार्ब्स डाइट लें, उसके बाद फाइबर का ज़्यादा यूज़ करें, उसके बाद एक्सरसाइज करें और उसके बाद अल्कोहल को कंट्रोल करें। तो है ना कितना आसान। तो अगर आपका कोलेस्ट्रॉल या ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है तो आज ही शुरू हो जाए इसको कंट्रोल करना, और बहुत आसानी से जो मैंने ये तरीके बताए इन तरीकों से बहुत आसानी से अपने बढ़े हुए ट्राइग्लिसराइड को कम कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसके अलावा भी अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो ज़रूर लिखें। I will try my level best कि मैं उस टॉपिक पर आपको वीडियो दूं। Thank you so much for watching this video. अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव इसका फ़ायदा उठा सकें। जल्दी मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार।